हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं INGLE AND SONS और आज इस वीडियो में हम जानेंगे जो CAPF के personnel central armed police force में जो सर्विस कर रहे हैं उनके बच्चों के लिए गोल्डन चांस है रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड में एक जॉब पाने के लिए। अगर आपके बच्चे ग्रेजुएट हैं और बेरोजगार हैं तो बच्चों के लिए सिक्योरिटी एग्जीक्यूटिव के तौर पर सर्विस लग सकती है रिलायंस इंडस्ट्री में। ये उसी का लेटर है और यहाँ पर इसमें साफ लिखा है, मैं आपको बताना चाहता हूँ। देखिए लेटर में लिखा है, ये तो खैर कंपनी के एसेट के बारे में बताया है कि इतनी कंपनी की एसेट्स है। ये जो दूसरा वाला पैरा है इसमें लिखा है, अच्छा ये दूसरे वाला पैरा मैं आपको बाद में पढ़ाता हूँ। पहले ये देखिए, अगर आपके बच्चे यंग हैं, ग्रेजुएट्स हैं, तो सिक्योरिटी एग्जीक्यूटिव के तौर पर उनको जॉब लग सकती है रिलायंस इंडस्ट्री में और उनकी जो एनुअल जो भी पैकेज है वो है पौने चार लाख रुपए से लेकर साढ़े पाँच लाख रुपए। ठीक है, ये आप यहाँ पर देख सकती हैं लाख रुपए। अगर उसके बाद जॉब कंफर्म हो जाएगी तो उसके बाद आपको मिलेगा बोनस मिलेगा, फिजिकल फिटनेस अलाउंस मिलेगा। उसके बाद इसके बाद है कि meeting the let down, let down मतलब आ, कुछ रिस्क रिस्क इंश्योरेंस जैसा है ये। जैसे फोर्सेस में आ, कोई कैजुअलिटी हो जाती है, अगर शहीद हो जाता है कोई जवान तो उसके फैमिली को गवर्नमेंट की तरफ से बहुत बड़ी राशि प्रदान की जाती है एज ए इंश्योरेंस के रूप में। तो वैसे यहाँ पर भी है, अगर लाइफ के साथ कुछ हो जाता है तो यहाँ पर भी एक अच्छा मुआवजा या फिर आप इंश्योरेंस कहिए वो दिया जाता है। ठीक है, ये चीज़ है। इसके अलावा अगर आपके बच्चे ग्रेजुएट्स नहीं हैं, बच्चे ग्रेजुएट्स नहीं हैं और आप खुद रिटायर्ड हैं या रिटायर्ड होना चाहते हैं या हो चुके हैं, तो इन्होंने पहले से ही पाँच हज़ार जो CAPF के जो पर्सनल है, यहाँ पर आप देखिएगा CAPF से रिटायर्ड जो हो चुके हैं, इस तरह से पाँच हज़ार लोगों को जो ऑफिसर्स हैं, यूओ, जेसीओज हैं और एनसीओज हैं, ऐसे लोगों को उन्होंने सर्विस दी है। यहाँ पर as a second career, second career यहाँ पर उन, उन, उनको जॉब सेटलमेंट दी है। तो इतनी बड़ी ये कंपनी है और बहुत सारी चीजें इसके अंदर आ जाती हैं। ठीक है, इसमें अब ये है कि भाई अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो अप्लाई करने के लिए देखिए यहाँ पर एक टाइम बाउंड है, 20 जनवरी 2022 से लेकर 6 फरवरी 2022 तक ही हम अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद हम अप्लाई नहीं कर पाएंगे। ठीक है, ये है। और उनके बाद एक कंपनी के कुछ एड्रेसेस हैं, फेसबुक पेज, फेसबुक पेज वगैरह है, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं। बाकी ये ट्विटर हैंडलर कंपनी की तरफ से ये ट्विटर अकाउंट भी है रिलायंस कंपनी का, यहाँ पर भी आप आ, देख सकते हैं। लेटर में आगे लिखा है, कंपनी की वेबसाइट पर जाकर भी आप ये जो वेबसाइट है R G double S careers dot R I L dot com, यहाँ पर जाकर भी आप सर्च कर सकते हैं जो रिक्रूटमेंट की जो प्रोसेस है वो कैसी है और क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, एलिजिबिलिटी क्या है और टेस्ट वगैरह क्या है, वैसे मैं आपको बता ही दूंगा। ठीक है, इनके जो हेड है वो है कर्नल संदीप सुदान जो रिटायर्ड है और ये इनके हेड है, इन्हीं के अंडर ये सारा काम हो रहा है। और उसके बाद अगर आपको फिर भी कोई क्वेरी है तो आप डायरेक्ट क्वेश्चन फ़ोन करके क्वेश्चन कर सकते हैं या फिर पूछताछ कर सकते हैं कि किस तरह से आपको जॉब मिल सकती है, ठीक है। ये उनका एड्रेस है, फर्स्ट फ्लोर मुंबई महाराष्ट्र यहाँ पर है। आ, ये कुछ वार्निंग्स हैं और ये छोड़ देते हैं। अच्छा, लास्ट वाले पेज में ये बताया गया है कि इसकी एलिजिबिलिटी कैसा है, किस तरह से आपको एलिजिबल होना है, आ, कौन से कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं, ठीक है। और उसके बाद सिलेक्शन प्रोसीजर, यहाँ पर थोड़ी सी क्लियरिटी नहीं है। मैं आपको वेबसाइट जो मैंने आपको बताया था R G S S careers में करियर्स वाली, ये वो वेबसाइट है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसी वेबसाइट के ऊपर मैंने आपको डाइवर्ट किया है, सेम चीज़ है, ठीक है। यहाँ पर ये वेबसाइट आप देख सकते हैं, इस वेबसाइट में सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती है। ये देखिए, इस तरह से ये वेबसाइट है। आप यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करके लॉगिन कर सकते हैं, यानी कि रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को अंजाम दे सकते हैं, रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं आप अपना। यहाँ पर मैं एक बार लॉगिन कर लेता हूँ आपके लिए। और यहाँ पर देखिए आपका जो है आईडी बनेगी, इस तरह से आप लॉगिन करेंगे और उसके बाद रजिस्ट्रेशन प्रोसेस होगी, ठीक है। एक बार रजिस्ट्रेशन प्रोसेस हो जाएगी तो सिलेक्शन प्रोसेस कैसी रहेगी वो मैं आपको बता देता हूँ। तो सिलेक्शन प्रोसेस के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एलिजिबिलिटी को चेक करना होगा। पहले तो एज होना चाहिए, अगर आपके बच्चे ग्रेजुएट हैं, उन्होंने ग्रेजुएशन कंप्लीट की है, तो सबसे पहले तो उनकी उम्र होनी चाहिए 30 साल, 25 से 30 साल, ठीक है। 31 दिसंबर 2021 तक क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन होना चाहिए और कम से कम 50% मार्क्स से होना चाहिए, ठीक है। फाइनल ईयर ग्रेजुएशन जब कर रहे थे बच्चे आपके, तो उस फाइनल ईयर की मार्कशीट जो है ओरिजिनल वो चाहिए सिलेक्शन के लिए। बच्चे की हाइट होनी चाहिए 5 से छः, पौने छः फीट के आसपास, ठीक है, ये है। और यहाँ पर लिखा है अगर आपके पास एनसीसी का सी सर्टिफिकेट है, बी सर्टिफिकेट है तो आप एलिजिबल हैं। डिस्ट्रिक्ट लेवल पर आपने कोई गेम खेला है तो उसका सर्टिफिकेट आपके पास होएगा, वो चाहिए। अगर उसके ऊपर का है तो और बेटर और अच्छा। अगर ये सारी चीज़ें आपके पास नहीं है तो किसी कारपोरेट कंपनी में दो साल आ, का सिक्योरिटी जो है जॉब असाइन करने का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। ये सारी चीज़ें आपके पास होना चाहिए, लेकिन ग्रेजुएशन आपके पास पहले होना ही होना चाहिए, ठीक है। तो सिलेक्शन प्रोसीजर है, सिलेक्शन प्रोसीजर में आपको क्या होगा, पर्सनल इंटरव्यू होगा, उसके बाद आपकी असेसमेंट टेस्ट होगी पर्सनैलिटी, उसके बाद फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगी। ये आपको पता ही है, ये सारी टेस्ट होती है। और एक सैंपल पेपर होगा, वो सैंपल पेपर कैसा रहेगा मैं आपको बता देता हूँ। देखिए ये सैंपल पेपर है, ये मेरे आ, मुझे लगता है कोई पैराग्राफ है इंग्लिश का, उस पैराग्राफ को पढ़ना है आपने और उसके आंसर नीचे देने, जैसे कि आप हमेशा करते आते हैं।
और उसके बाद एक सिंपल सा जनरल नॉलेज का शायद ये पेपर है, उसमें कंप्यूटर के बारे में शायद पूछते हैं। इसमें बहुत सिंपल सा है। इसमें कहा गया है कि नीचे में नीचे दिए गए जो ऑप्शंस हैं उनमें से कौन सा वर्जन विंडोज़ का नहीं है। तो ये बहुत सिंपल सा है ना, 2000 आपने सुना होगा, 98 सुना होगा, विंडोज़ 7 भी सुना होगा, लेकिन विंडोज़ 9 आपने सुना नहीं, विंडोज़ 10 और विंडोज़ 11 हमने सुना है, तो ये नहीं है, ये इसका डी आंसर है। इस तरह से बहुत सिंपल से क्वेश्चन है। इसमें और लिखा है कि एम एस वर्ड में आपको कौन सा ऐसे लगता है कि जो पैटर्न के बाहर का ऑप्शन है, तो लेफ्ट इंडेंट आपने सुना होगा, राइट इंडेंट सुना होगा, सेंटर इंडेंट सुना होगा, लेकिन टैब, टैब, स्टॉप बॉक्स इस तरह का कोई ऑप्शन सुना नहीं होगा, है ना। और इन इनके साथ में तो इस तरह से बहुत सिंपल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और फिर सिलेक्शन होगा और उसके बाद आपको जॉब असाइन कर दिया जाएगा, ठीक है। बहुत सा सिंपल सा क्वेश्चन पेपर ये होता है। तो जिन कर्मियों को इस इंडस्ट्री में एक second career के तौर पर जॉब करना है, आपके पास गन लाइसेंस है नहीं है, आप उस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था। उस नंबर पर कांटेक्ट करके आप पूछ लीजिएगा, मैं भी पूछ लूँगा। और क्योंकि मैं भी जाना चाहता हूँ, सर्विस करना चाहता हूँ। मेरा बच्चा ग्रेजुएट से नहीं है, लेकिन अगर आपके बच्चे ग्रेजुएट्स हैं तो एक मंथली पचास हज़ार के पैकेज पे बहुत अच्छी सेटल एक जॉब कर सकते हैं। फिजिकल इफिशियंसी है और बहुत बेटर है। इनके पास जो CAPF के रिटायर्ड पर्सनल है वो भी सर्विस करते हैं और इनकी 500 से ज़्यादा कंपनियां हैं। सबसे बड़ी बात है रिलायंस इंडस्ट्री की, अगर आप देखेंगे तो 500 से ज़्यादा कंपनी है। तो अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं और देखिएगा अगर आप खुद करना चाहते हैं तो संपर्क करें, और अगर आपके बच्चे करना चाहते हो तो 6 फरवरी तक ही ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है, वहाँ पर कर लीजिएगा और उसके बाद फिर ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस नहीं होगी। उसके बाद आपको डायरेक्टली कॉल करना होगा किस तरह से रिक्रूटमेंट होगी वो, ठीक है। तो यही था इस वीडियो में। अगर ये वीडियो अच्छी लगी और तो आप किसी ज़रूरतमंद तक इसे पहुंचाइए और हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार, टेक केयर।